अस्सलामुअलैकुम, वेलकम आप सभी का इस नई वीडियो में। तो आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं cluster University ऑफ श्रीनगर उसके अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के एडमिशन प्रोसेस के बारे में आप, आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि यूजी कोर्सेज की जो एडमिशन प्रोसेस है वो यहाँ पे 2024 के लिए स्टार्ट हो चुकी है। इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा एलिजिबिलिटी का क्राइटेरिया, कौन सा एंट्रेंस आपको देना पड़ेगा और सब्जेक्ट यानी कि कोर्स वाइज मैं आपको बताऊंगा किस कोर्स किस सब्जेक्ट के लिए आपको कौन सा टेस्ट देना पड़ेगा। इस वीडियो को देखने के बाद आपको ए टू जेड सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। इस वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और उसके साथ साथ Telegram Group और WhatsApp ग्रुप दोनों ज्वाइन कर देना, दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हो, जान लेते हैं यहाँ पे cluster University ऑफ श्रीनगर के अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के एडमिशन प्रोसेस के बारे में। तो देखिए यहाँ पे हम आ चुके हैं cluster University Srinagar की ऑफिशियल वेबसाइट पे। इसमें अगर आप देख लोगे cluster University के जो एफिलिएटेड कॉलेजेस हैं, लगभग पांच कॉलेजेस हैं जो मतलब डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज जहाँ पे करवाए जाते हैं, जिसमें अगर आप पहला देख लोगे एसपी कॉलेज जो एम ए रोड श्रीनगर में है, उसके बाद अमर सिंह कॉलेज जो गोगजी बाग में है, Abdul Ahad Azad memorial degree college A M college ये बेमना श्रीनगर में है, उसके बाद यहाँ पे हमारा गवर्नमेंट कॉलेज फॉर वुमेन ये एम ए रोड श्रीनगर में, उसके बाद यहाँ पे आपका बीटेक की एक ब्रांच है। ठीक है, चार ब्रांच है जिसमें मेडिकल आर्ट्स वाले कैंडिडेट जाते हैं। इनमें से अगर आपको किसी भी कॉलेज में एडमिशन करना है तो इस वीडियो को आप देख लो। एडमिशन की जो प्रोसेस आपकी है वो यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है। यहाँ पे अगर आप ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाओगे, इधर आप देख सकते हो admission notification number two of two thousand twenty four ये यहाँ पे आ चुकी है। नोटिफिकेशन मैंने डाउनलोड कर दी है, यहाँ पे मैं आपको स्क्रीन पे दिख रहा हूँ। देखिए एडमिशन जो आपका होगा वो सी के बेस पे होगा, आपको खुद से यूनिवर्सिटी कोई एंट्रेंस कंडक्ट नहीं, नहीं करेगी, आपको सी का फॉर्म भरना पड़ेगा। सी का फॉर्म कैसे भरना है उस पर मैंने डिटेल में सुबह वीडियो डाला है, उसकी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके उस वीडियो को एक बार चेकआउट कर सकते हैं और उसको देखने के बाद आप अपना फॉर्म यहाँ पे सबमिट कर सकते हैं। ठीक, उसमें अगर आप देख लोगे सीयूईटी के फॉर्म में आपको अपना यूनिवर्सिटी सिलेक्ट करना है और उसके साथ साथ कोर्स और उसका यहाँ पे आपको डोमेन या जनरल टेस्ट सिलेक्ट करना पड़ेगा। उसको समझाने के लिए आपको ऑफिशियल नोट्स जो है मैं यहाँ पे समझा रहा हूँ। देखिए अब से आपको पता है कि अब से आपको general BA BSc BCom वगैरह होता नहीं है। लास्ट ईयर से जो है एनईपी ट्वेंटी ट्वेंटी जब इंप्लीमेंट हुई उसमें आपका जो है UG honours three plus one यानी कि तीन चार साल की ग्रेजुएशन होगी, जिसमें आपको एक मेजर सब्जेक्ट रहेगा, यानी कि अब ऑनर्स आपको सब्जेक्ट्स में होगा, ऑनर्स आपको एक सब्जेक्ट में होगा, उसी में आपको एडमिशन लेना पड़ेगा। ठीक है, आपकी मर्जी आप किस वाले सब्जेक्ट में जाना चाहो। एक एक करके हम सारे सब्जेक्ट्स यहाँ पे देख लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारे सब्जेक्ट्स यहाँ पे एडमिशन नोटिफिकेशन आ चुकी है। लगभग यहाँ पे थर्टी सिक्स सब्जेक्ट्स में यहाँ पे आपको ग्रेजुएशन करवाई जाएगी। इसमें आपकी मर्जी है आप किस कोर्स में जाना चाहो, आपकी मर्जी है। ठीक, सिलेक्शन जो आपकी होगी वो एनटीए के थ्रू आपका सीयूईटी का एंट्रेंस कंडक्ट किया जाएगा, उसके बेस पे होगी। सबसे पहले अगर हम बात करें इंग्लिश लिटरेचर में अगर आपको बीए करना है यानी कि ग्रेजुएशन अगर आपको इंग्लिश लिटरेचर में करना है, उसमें आपको टेस्ट पेपर आपका इंग्लिश का टेस्ट लगेगा और टेन प्लस टू आपका पास होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम में। तो उसके बाद हिंदी की अगर मैं बात करूँ, इसमें आपका डोमेन टेस्ट हिंदी का लगेगा, इसमें आपको जनरल टेस्ट वगैरह नहीं देना है। सीयूईटी के हिसाब से बात कर रहा हूँ मैं, सीयूईटी में आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। इसमें भी सारी स्ट्रीम वाले एलिजिबल है। पंजाबी भी पंजाबी में भी सेम है, डोमेन पंजाबी लगेगा, उर्दू में उर्दू आपका लगेगा डोमेन सब्जेक्ट। अरबिक में अगर आपको करनी है तो उसके लिए अरबिक आपको डोमेन पेपर सिलेक्ट करना पड़ेगा। कश्मीरी के लिए आपको कश्मीरी सब्जेक्ट सिलेक्ट करना पड़ेगा पेपर में। संस्कृत के लिए आपको संस्कृत पेपर सिलेक्ट करना पड़ेगा। कॉमर्स के लिए आपको अकाउंटेंसी या बुक कीपिंग आपको सिलेक्ट करनी पड़ेगी अपने टेस्ट पेपर में सीयूईटी के फॉर्म में, तब जाके आप cluster University में कॉमर्स के लिए यहाँ पे एलिजिबल रहोगे, बीकॉम के लिए एलिजिबल रहोगे। उसके बाद बॉटनी की अगर मैं बात करूँ तो बॉटनी के लिए आपको या तो बायोलॉजी का टेस्ट सीयूईटी में देना पड़ेगा, या बायोलॉजिकल स्टडीज़ का देना पड़ेगा, या बायोलॉजी सॉरी बायोटेक्नोलॉजी का देना पड़ेगा, या बायोकेमिस्ट्री का देना पड़ेगा, ठीक। इन सब्जेक्ट्स में से आप किसी एक सब्जेक्ट का टेस्ट जो है सीयूईटी में दे सकते हो, तब जाके आप जो है बॉटनी के लिए यहाँ पे एलिजिबल हो, ठीक। सीयूईटी के फॉर्म में इन चार सब्जेक्ट्स में से कोई एक सब्जेक्ट आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। Eligibility ten plus two with PCB आपका यहाँ पे होना चाहिए, बायोलॉजी आपका एक मेजर सब्जेक्ट होना चाहिए उसमें। बायोकेमिस्ट्री में भी सेम आपका रहेगा, बायोलॉजी का आप टेस्ट दे दो, bio biology studies biological studies का दे दो, बायोटेक्नोलॉजी या बायोकेमिस्ट्री, ठीक। तीन सब्जेक्ट्स में से आप किसी एक का टेस्ट दे सकते हैं, तो आप बायोकेमिस्ट्री के लिए यहाँ पे एलिजिबल हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्वेल्थ में आपको केमिस्ट्री, बायोलॉजी या केमिस्ट्री या बायोटेक्नोलॉजी आपका जो है एक मेजर सब्जेक्ट होना चाहिए, ठीक। बायोटेक्नोलॉजी के लिए भी आपका सेम है, बायोलॉजी, बायोलॉजिकल स्टडीज, बायोटेक्नोलॉजी या बायोकेमिस्ट्री, ठीक है, आपका लगेगा। जोलॉजी के लिए भी आपको यही लगेगा। देखिए अगर आप सीयूईटी के फॉर्म में बायोलॉजी रखोगे या बायोलॉजिकल स्टडीज रखोगे या बायोटेक्नोलॉजी रखोगे या बायोकेमिस्ट्री रखोगे, इस एक टेस्ट को देने के बाद आप बायोलॉजी के लिए भी एलिजिबल रहोगे, बायोटेक्नोलॉजी के लिए भी, बायोकेमिस्ट्री के लिए भी और बायो सॉरी बॉटनी के लिए भी आप एलिजिबल रहोगे, ठीक है। इतने सारे सब्जेक्ट्स के लिए आप एक टेस्ट पेपर से सिलेक्ट रहोगे, ठीक। मतलब अगर आपको इसमें एक में जाना है तो आप इस हिसाब से यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक। बीबीए अगर आपको करना है तो उसके लिए आपको डोमेन में बिजनेस स्टडीज़ का देना पड़ेगा, इसमें टेन प्लस टू आपका होना चाहिए इन एनी स्ट्रीम, ठीक। केमिस्ट्री के लिए आपको केमिस्ट्री का देना पड़ेगा, इसमें टेन प्लस टू आपका होना चाहिए साइंस से with chemistry as a major subject. EVS में अगर आपको ग्रेजुएशन करनी है तो उसके लिए आपको इन्वायरमेंटल स्टडीज़ का जो वो डोमेन टेस्ट देना पड़ेगा, टेन प्लस टू आपका होना चाहिए विद साइंस, ठीक। कंप्यूटर एप्लीकेशन की अगर मैं बात करूँ तो इसमें आपको सीयूईटी में कंप्यूटर साइंस या इन्फॉर्मेशन प्रैक्टिस का टेस्ट देना पड़ेगा। इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की अगर मैं बात करूँ तो इसमें कंप्यूटर साइंस या इन्फॉर्मेशन का देना पड़ेगा। इकोनॉमिक्स में आपको इकोनॉमिक्स का या बिजनेस स्टडीज का देना पड़ेगा। उसके बाद जियोग्राफी की अगर मैं बात करूँ तो इसमें आपको जियोग्राफी या जियोलॉजी का टेस्ट देना पड़ेगा। एलिजिबिलिटी आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। जियोलॉजी की अगर मैं बात करूँ तो इसमें आपको जियोलॉजी या जियोलॉजी की जियोग्राफी या जियोलॉजी का टेस्ट डोमेन में देना पड़ेगा। हिस्ट्री के लिए आपको हिस्ट्री का डोमेन सेलेक्ट करना पड़ेगा। होम साइंस के लिए आपको होम साइंस का डोमेन सेलेक्ट करना पड़ेगा। जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन में आपको मास मीडिया या मास कम्युनिकेशन का टेस्ट देना पड़ेगा। मैथमेटिक्स के लिए आपको मैथमेटिक्स या अप्लाइड मैथमेटिक्स का टेस्ट सीयूईटी में देना पड़ेगा। इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए आपको फिजिक्स देना पड़ेगा। फिजिक्स के लिए आपका फिजिक्स लगेगा। पॉलिटिकल साइंस के लिए आपको पॉलिटिकल साइंस लगेगा। साइकोलॉजी के लिए आपको साइकोलॉजी का टेस्ट लगेगा। सोशोलॉजी के लिए आपको सोशोलॉजी का लगेगा। स्टैटिक्स के लिए आपको जनरल टेस्ट लगेगा। याद रखिए अगर आपको ग्रेजुएशन स्टैटिक्स में करनी है cluster University की किसी भी एफिलिएटेड ब्रांच में तो जनरल टेस्ट आपको देना कंपलसरी होगा। जनरल टेस्ट आप अपने टेस्ट पेपर में सिलेक्ट कर लोगे, मल्टीपल भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन जनरल टेस्ट आपको देना कंपलसरी होगा। लास्ट भी स्टूडेंट्स ने बहुत गलतियां करी थी इसमें, उन्होंने सब्जेक्ट एक रखा था, टेस्ट अलग रखा था, फिर वो उसमें एलिजिबल ही नहीं रहे थे, फिर उन्होंने नॉन सीयूईटी भर के उसमें किया था, ठीक। एजुकेशन में भी आपका जो है वो यहाँ पे जनरल टेस्ट ही लगेगा, म्यूजिक में भी जनरल टेस्ट लगेगा, इस्लामिक स्टडीज़ में भी जनरल टेस्ट लगेगा, टूर एंड ट्रैवल मैनेजमेंट में भी आपका जनरल टेस्ट लगेगा। उसके बाद यहाँ पे फिलोसफी के लिए भी जनरल टेस्ट लगेगा, सोशल वर्क के लिए भी आपको जनरल टेस्ट लगेगा, ठीक। एलिजिबिलिटी यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हैं, सबकी मैंने यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन के हिसाब से सिखाई है, ठीक। स्टूडेंट्स को क्या काम करना पड़ेगा, आपको सीयूईटी का फॉर्म भरना पड़ेगा, जिसकी रजिस्ट्रेशन 26 मार्च तक यहाँ पे चलेगी। 26 मार्च तक आप अपना फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। 28 मार्च से यहाँ पे करेक्शन विंडो भी ओपन हो जाएगा। बाकी मैंने आपको सुबह वीडियो डाला था, लगभग 15 मिनट का मैंने वीडियो डाला है, आप उसको जाके चेकआउट करके सीयूईटी का फॉर्म सीयूईटी की वेबसाइट पर आके यहाँ पे अपना फॉर्म लगा सकते हैं। मैंने स्टेप बाय स्टेप सारा प्रोसीजर आपको समझा के रखा है। बाकी कोई डाउट होगा मुझे पूछ सकते हैं। अदर जो भी यूनिवर्सिटीज़ हैं उनका भी मैं आने वाले वीडियोस में आपको समझाऊंगा। टेस्ट पेपर में मैं कल एक वीडियो डाल के आपको समझाऊंगा कि टेस्ट पेपर आप कैसे सिलेक्ट करेंगे, उसका प्रोसीजर क्या रहेगा, वो मैं कल आपको समझाऊंगा। कोई टेंशन नहीं लेनी है, कोई परेशान परेशानी ले, ले, नहीं लेनी है, मैं आपको सारा कुछ समझा दूंगा। फिलहाल के लिए जो इन्फॉर्मेशन थी वो मैंने आपके साथ डिस्कस की। कोई डाउट होगा कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।